नमस्कार, स्वागत है ज्योतिष दिशा सत्य की राह देख रहे हैं। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend santosh santoshi। आज 4 अक्टूबर गया जी प्रवास का चौथा दिन, पांचवा दिन, 30 1 2 3 4। आज पांचवें दिन में हम लोग प्रवेश कर चुके हैं। 6 अक्टूबर को सर्वपितृ अमावस्या के दिन पूर्णाहुति के साथ गया जी का ये तीसरा सीजन हमारा समाप्त होगा। लगातार 3 वर्षों से 2019, 2020, 2021 लगातार करवा रहे हैं। भागवत पाठ भी चल रहा है आचार्य गणेश उपाध्याय जी के सानिध्य में, और जितने भी आगंतुक हैं, जितने भी आसपास के लोग भी आते हैं, उन सब का भी अभिनंदन वंदन प्रतिदिन हम लोग कर रहे हैं। और अगले वर्ष 2022 के लिए अभी से संकल्प आप लोग ले लीजिएगा अगर आप पितृ नहीं कर पाए। अभी बहुत सारी कुंडलियां मैं देख रहा हूं तो उसमें अभी भी निकल रहा है, तो लोग सोचते रह जाते हैं, समझ में नहीं आता। इतना बोला है, इतना समझाया है, उन्हें पता है सूर्य पीड़ित है, राहु के साथ है, शनि के साथ है, शुक्र के साथ है, लेकिन ना, जिसने सब दिया है उसके लिए हम इतना भी नहीं दे सकते। खैर, विडंबना है। बात करेंगे राशियों की, कैसा दिन बीतेगा आपका, दिन बेहतर करने के लिए उपाय क्या करना चाहिए, सारी कुछ जानकारियां हम आप तक पहुंचाएंगे। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा, सत्य की राह।
सर्वप्रथम आज का PANCHANG. आश्विन माह कृष्ण पक्ष त्रयोदशी तिथि, आज सोम प्रदोष है। चंद्रमा सिंह राशि में, नक्षत्र पूर्वा रहेगा, योग रहेगा शुभ। तदनुसार दिनांक 4 अक्टूबर दिन सोमवार। सोमवार को राहु काल का समय सुबह 7:30 से 9 और गुलिक काल दोपहर 1:30 से 3, जिसमें गुलिक काल में आप किसी भी नए और शुभ काम का आरंभ कर सकते हैं, लेकिन राहु काल में आप नहीं कर सकते। राहु काल आपके लिए अशुभ होता है। मेष से लेकर मीन तक दिन कैसा बीतेगा, अब आइए जानते हैं आज की भविष्यवाणी।
मेष राशि, शिक्षा के लिए दिन बेहतरीन बीतने वाला है, पढ़ाई बहुत अच्छा चलेगा। व्यापार थोड़ा सा कष्ट देगा, बिजनेस की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल रहेगा, लाभ के बड़े अवसर देगा, हर हाल में शुभता मिलेगी। सरकारी क्षेत्र आप पर भारी पड़ रहा है, सरकारी क्षेत्र आपके लिए मुश्किल पैदा करेगा। आज का दिन दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत सौहार्द वाला है, एक दूसरे के करीब आने वाला है, लेकिन लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल हो सकती है। सोच समझकर फैसला लीजिए, परेशानियां बढ़ सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम और घुटने की तकलीफ आज आपको परेशान करेगी। उपाय क्या करना चाहिए आज? दिनांक 4 अक्टूबर को प्रयोग के तौर पर माँ दुर्गा को प्रणाम करते हुए गुलाब जल अपनी हथेली में लेकर माँ के चरणों में रख दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? बहुत ज़्यादा बोलना नहीं है। शुभ रंग बैंगनी, भाग्य प्रतिशत 51। वृषभ राशि, बहुत अच्छा समय है, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार आपके लिए आज कष्ट दे रहा है, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल रहेगा, नौकरी में प्रमोशन होगा, बॉस प्रसन्न रहेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर वालों के लिए आज थोड़ी सी मुश्किल हो सकती है, बहुत ज़्यादा रिस्क लेने की आवश्यकता नहीं है। मकान की चिंता सताएगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बच्चों का सुख मिलेगा। आज एक दूसरे के प्रति समर्पण भाव जागृत रहेगा। लव लाइफ में कुछ उठापटक रहेगा, एक दूसरे के प्रति थोड़ा सा वैराग्य सा आएगा। लव लाइफ में मन करेगा कि अलगाव कर लें, ध्यान दीजिएगा, थोड़ा सा सावधान रहने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, किडनी, आँख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर भगवान गणेश को प्रणाम करते हुए ओम गंग गणपतये नमः का 11 बार जाप कर लीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? वृषभ वालों को दूसरों से उम्मीद नहीं करनी। काला रंग शुभ है, 59% का भाग्य है। मिथुन राशि, मन प्रसन्न रहेगा, शिक्षा में लाभ होगा, शिक्षा का क्षेत्र आपके लिए बहुत अनुकूल है। व्यापार ठीक नहीं चलेगा, उठापटक बना रहेगा, बिजनेस में स्थिति आपके हाथ से बाहर जा रही है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, मजबूती आएगी, एक दूसरे को बॉस के साथ तालमेल अच्छा बैठा लेंगे, कलीग्स के साथ भी आज तालमेल अच्छा रहेगा। लेकिन सरकारी क्षेत्र में धन की स्थिति थोड़ी सी डामाडोल हो रही है, लिहाजा काम में मन कम लगेगा। आज खर्च की स्थिति अधिक रहेगी। लव लाइफ और मैरिड लाइफ, दाम्पत्य जीवन थोड़ा सा उठा पटक दिया, बच्चों को लेकर के स्थिति गंभीर हो सकती है। सोचिए, समझिए और फिर निर्णय लीजिए। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, बैक की प्रॉब्लम, अच्छा लव लाइफ ठीक रहेगा, लव लाइफ में किसी तरह की समस्या नहीं है। स्वास्थ्य में कुछ उठापटक बना हुआ है, ख़ास तौर पर कुछ पुरानी समस्याओं को लेकर के, पुरानी बीमारियों को लेकर के आज परेशानियां बढ़ सकती हैं। मिथुन राशि वालों के लिए आज का दिन प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को कुछ खाने पीने की वस्तु देना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? झूठ नहीं बोलना है। बादामी रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य है। कर्क वालों के लिए आज थोड़ा सा दिन ठीक नहीं है, पढ़ाई में मन कम लगेगा। कर्क वालों के लिए आज शिक्षा से विमुखता रहेगी, परिवार में कुछ उठापटक की स्थिति है, सोच समझ कर निर्णय लीजिए। व्यापार आपका अच्छा चल रहा है, बिजनेस में बहुत अच्छी स्थिति है, बिजनेस में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्राइवेट सेक्टर पर आज आपका भाव भारी पड़ेगा, प्राइवेट सेक्टर आपके लिए तनाव दे रहा है। सरकारी क्षेत्र आप पर सकारात्मक प्रभाव डालेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन की स्थिति बन सकती है। मित्रों का सानिध्य रहेगा, आज अपनों का सानिध्य रहेगा। बॉस प्रसन्न रहेंगे। मैरिड लाइफ थोड़ा सा उठापटक वाली है, तनाव बढ़ सकता है, मानसिक रूप से आज परेशान हो सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, लीवर, बैक की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि कर्क है? आज सफ़ेद वस्त्र धारण करना आपके लिए शुभ रहेगा। क्या नहीं करना है? यात्रा आज नहीं करना है। सफ़ेद की शुभता है, अड़तालीस प्रतिशत का भाग्य है। सिंह राशि, बहुत सकारात्मक पक्ष आपका है, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में लाभ होगा। व्यापार आपके लिए तकलीफ देगा, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है, परेशानियां बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर के लिए अनुकूलता रहेगी, वाहन का सुख मिलेगा, पुरानी समस्याओं का हल निकलेगा। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन की स्थिति बनेगी, आज बॉस प्रसन्न रहेंगे, वाहन का सुख मिल सकता है। वाहन का सुख बहुत दिनों बाद। दाम्पत्य जीवन ठीक है, कुछ नोक झोंक तो हो सकता है, दोपहर बारह बजे तक संभलने की आवश्यकता है, तदुपरांत स्थिति आपके पक्ष में रहेगी। लव लाइफ बहुत अच्छी है, शादी की चर्चा कर सकते हैं, एक दूसरे की आंखों में झांक करके आज बहुत कुछ समझने का प्रयास करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में माइग्रेन, बैक की प्रॉब्लम, गर्दन की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए? ओम नमः शिवाय, शिव पंचाक्षरी मंत्र का जाप करिएगा। क्या नहीं करना है? आज अपने रहस्य किसी को बताने नहीं है। ग्रे कलर शुभ है, अड़सठ प्रतिशत का भाग्य है। कन्या राशि, पढ़ाई में आज टॉप करेंगे, शिक्षा बहुत अच्छी चलेगी, कोई रुकावट नहीं आएगी। व्यापार आपके लिए तकलीफ देह है, बिजनेस की स्थिति ठीक नहीं है। प्राइवेट सेक्टर बहुत अनुकूल रहेगा, परेशानियों से बाहर निकालेगा। सरकारी क्षेत्र तनाव दे रहा है, सोच समझकर फैसला लीजिए। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, बच्चों के दायित्व पूर्ण होंगे, आज मकान में निवेश कर सकते हैं। लव लाइफ आपके लिए परेशानी का कारण बन सकता है, सोच समझ करके बात बात रखिएगा अपनी, परेशान हो सकते हैं। परिजनों से आज विवाद की स्थिति है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन माइग्रेन, गर्दन की समस्या, लीवर की प्रॉब्लम दिखाता है। प्रयोग के तौर पर कन्या राशि वालों को आज शिवलिंग पर गुलाब जल अर्पित करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज उधार नहीं देना है। गुलाबी रंग की शुभता है, बासठ प्रतिशत का भाग्य है। तुला राशि, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे, शिक्षा में पूरा लाभ होगा, किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। व्यापार कष्ट देगा, बिजनेस को लेकर सावधान रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आप पर भारी पड़ रहा है, आज सोच समझ करके बात रखिए अपनी, बॉस के साथ विवाद हो सकता है, नई नौकरी के प्रयास न करिएगा। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। प्रमोशन हो सकता है आज, खुशियां रहेंगी। मैरिड लाइफ बहुत अच्छी है, हर हाल में शुभता रहेगी, मैरिड लाइफ में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। लव लाइफ आपके लिए भारी पड़ रहा है, लव लाइफ को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है, आपके लिए तनाव पैदा करेगा। आज अलगाव की भी उम्मीद हो सकती है। स्वास्थ्य के मामले में छाती में दर्द, किडनी की समस्या और आंखों की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए तुला राशि वालों को? अगर आपकी राशि तुला है, ओम दुम दुर्गायै नमः, ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करिए। क्या नहीं करना है? आज झूठ नहीं बोलना है। भूरा रंग शुभ है, अट्ठावन प्रतिशत का भाग्य है। वृश्चिक राशि, समय आपके फेवर में है, कोई रुकावट नहीं आएगी, मुश्किलों से बाहर निकलेंगे, लाभ के अवसर बनेंगे। पैसा आएगा तो पढ़ाई भी हो जाएगी। व्यापार आपके लिए कष्ट देगा, बिजनेस में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। प्राइवेट सेक्टर अनुकूल रहेगा, नौकरी में उन्नति है, आज कहीं यात्रा पर भेजे जा सकते हैं। सरकारी क्षेत्र थोड़ा सा मुश्किल पैदा कर रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर में आपको रिस्क नहीं लेना है। दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा रहेगा, सौहार्द रहेगा, शुभता रहेगी। लव लाइफ में उठापटक बना हुआ है, परिस्थितियां आपके हाथ से बाहर जा रही हैं।
स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द और किडनी की समस्या दर्शाता है। प्रयोग क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि वृश्चिक है? सामान्य जल अपनी उल्टी हथेली पर रखकर छिड़काव कर लीजिए। क्या नहीं करना है, आज काला रंग अवॉइड करिएगा। लाल रंग की शुभता है आज, तिरपन प्रतिशत का भाग्य है। धनु राशि, पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में लाभ होगा, धन की स्थिति अच्छी रहेगी, व्यापार बेहतरीन, बिजनेस में उन्नति है। आज बहुत शुभ सोचेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दे रहा है, लाभ के बड़े अवसर पैदा करेगा, हर हाल में शुभता मिल रही है। सरकारी क्षेत्र उलझन पैदा कर रहा है, आज लेन देन ध्यान से करिएगा, फंस सकते हैं। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पत्नी के विचार आज मैच कर जाएंगे, बच्चों का सुख मिलेगा, लेकिन लव लाइफ में अलगाव के चांसेस बनेंगे, किसी दोस्त के षड्यंत्र के शिकार हो सकते हैं। लव लाइफ को लेकर के आज धनु राशि वाले बहुत सजग रहें, आप बिल्कुल ब्रेकअप की कगार पे हैं। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम आज इशारे करती है, खांसी जुकाम की शिकायत भी हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि धनु है? आज किसी बुजुर्ग को दवा का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? अपने मन से कोई डिसीजन मत लीजिएगा। बादामी रंग शुभ है, तिरपन प्रतिशत का भाग्य है। मकर राशि, बहुत सकारात्मक पक्ष है, अवसर बड़े मिलेंगे जिसका लाभ आपको होता रहेगा। आपके लिए बहुत शुभ स्थिति में है सब कुछ। पढ़ाई अच्छी करेंगे, शिक्षा में उन्नति है, व्यापार आपके लिए अनुकूल रहेगा, बिजनेस में लाभ के सकारात्मक पक्ष बनेंगे। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए भारी पड़ेगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। सरकारी क्षेत्र बहुत अच्छा है, गवर्नमेंट सेक्टर में आपके लिए शुभता रहेगी। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच सौहार्द है, हर प्रकार की शुभ स्थिति रहेगी। लव लाइफ आपके लिए थोड़ा सा तनाव दे रहा है, लव लाइफ पर फोकस करने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, घुटना और आंख की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? प्रयोग, अगर आपकी राशि मकर है तो आज केसर का तिलक अपने नाभि पर लगाना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज किसी से उम्मीद मत कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए केसरिया, भाग्य प्रतिशत साठ। कुंभ राशि, पढ़ाई जबरदस्त चलेगी, शिक्षा में खूब सुधार होगा आज, व्यापार अच्छा चलेगा, बिजनेस में कहीं से भी आज रिस्क नहीं दिखाई देता। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल है, अवसर बड़े मिलेंगे, लाभ होता जाएगा। सरकारी क्षेत्र तनाव देगा, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए मुश्किलों को खड़ा कर रहा है। दाम्पत्य जीवन अच्छा है, पति पत्नी के बीच शुभ रहेगा, सब कुछ सौहार्दपूर्ण रहेगा। लव लाइफ आपके लिए भारी पड़ रहा है, ज़्यादा विचार मत करिएगा, सब कुछ सकारात्मक करने की कोशिश करिएगा। स्वास्थ्य के मामले में बैक की प्रॉब्लम, घुटना और किडनी की समस्या हो सकती है।
उपाय क्या करना चाहिए? आज हल्दी का तिलक दाहिने हाथ के अंगूठे से कंठ पे लगाइएगा। यहाँ क्या नहीं करना है? उधार देने से बचना होगा। पीला रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य है। अंतिम राशि मीन, पढ़ाई अच्छी है, शिक्षा में अवसर मिलेंगे, अवसरों का लाभ मिलेगा। व्यापार कष्ट देगा, बिजनेस के लिए सावधान रहने की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए आज थोड़ा सा तनाव दे रहा है। लेन देन को लेकर के कुछ विवाद की स्थिति कार्य क्षेत्र में बन जाएगी। सरकारी क्षेत्र में प्रमोशन है, गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए बहुत अनुकूल है, शुभता आपको जरूर मिलेगी, लेकिन दाम्पत्य जीवन बहुत अच्छा नहीं है। यहाँ परिस्थितियाँ आपके हाथ से बाहर जा रही हैं, आप पर कुछ भार पड़ सकता है। लव लाइफ बहुत अनुकूल रहेगा, शुभता अच्छी मिलेगी, आगे बढ़ते जाएंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, लीवर, किडनी, आँख की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए अगर आपकी राशि मीन है? आज किसी ज़रूरतमंद को फल का दान करना शुभ होगा। क्या नहीं करना है? आज अपने राज शेयर नहीं करने हैं। ऑरेंज कलर शुभ है, इकसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। बात करेंगे अब आज के भाग्याक्षर की। दिनांक 4 अक्टूबर, दिन सोमवार। भाग्याक्षर मेष थ, वृषभ ख, मिथुन ल, कर्क र, तुल सिंह म, कन्या भ, तुला स, वृश्चिक ट, धनु च, कुंभ ज, मीन भ, सिंह कुंभ भ, मीन सा। पता नहीं कहाँ ध्यान भटक जाता है अचानक से, माफ़ी चाहेंगे आप लोगों से। नोट कर लीजिए, एक बार फिर से रिपीट करते हैं। मेष थ अक्षर, वृषभ ख, मिथुन ल अक्षर, कर्क रा, सिंह म अक्षर, कन्या भ, तुला सा अक्षर, वृश्चिक ट, धनु च अक्षर, मकर जा, कुंभ भ अक्षर, मीन सा। संतोष वाला, संतोषम परमम धनम, संतोषम परमम सुखम। ये वाला नहीं, भाव वाला। सक्सेस की, अपने नेत्रों को बंद करके 3 बार अपने पिता का नाम ले लीजिए। <laughs> आज इनका जन्मदिन है 4 अक्टूबर को। 3 पीपल के पौधे कहीं लगाकर 2 बच्चों की शिक्षा में मदद करना है और किसी विधवा स्त्री को दवा का दान करिएगा। बहुत सारे विधवा आश्रम भी आसपास होते हैं, देख लीजिए, ज़रूरतमंद होती हैं महिलाएं, माताएं, बहनें। जिनकी आज मैरिज एनिवर्सरी है 4 अक्टूबर को, 2 बच्चों की शिक्षा में मदद करके 3 लोगों को खाना खिलाना है।
बस शुभता बनी रहेगी। हमारी शुभकामनाएं आपके उज्जवल भविष्य के लिए। अपना प्यार यूं ही हमारे साथ बनाए रखिएगा। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर आएंगे विषय लेकर नया। जो क्षेत्री बोते हैं नवरात्रि में कलश के नीचे जौ, उसमें एक सामान डलवाएंगे, एक सामग्री डलवाऊंगा मैं। क्या होगी वो सामग्री, देखना ना भूलिएगा। नवरात्रि स्पेशल सीरीज आज ठीक शाम को ज्योतिष जरा हट के कार्यक्रम में। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। गया जी में मिल सकते हैं, आ सकते हैं। Thank you, नमस्कार।